देखिए हिसाब किताब देना और काम करना दोनों में अंतर हो जाएगा।
क्या है क्या मुद्दे हैं आपके हिसाब से जिस पर वोट पड़ेगा?
किसान के लिए तो कुछ भी नहीं है।
सबसे बड़ा मुद्दा बेरोजगारी का यहाँ पे है।
कागज़ पर चलती है सरकार।
दस साल में कुछ खास उन्होंने ऐसा नहीं किया।
नौजवानों को जो बेरोजगार है उन लोग को रोज़गार चाहिए।
किस आधार पर आप वोट देंगे?
जमीनी स्तर में आके देखा जाए।
नल नल नहीं है यहाँ?
नहीं नहीं है कुछ नहीं है।
डाटा बनाना जैसे इच्छा हो तो वैसे बना करके पेश कर देते हैं।
पाँच साल में मेरे पंचायत में एक भी काम नहीं हुआ।
पढ़ने के लिए तो स्कूल नहीं है।
अरे यहाँ बच्चा पढ़ने के लिए नहीं जाता।
रोजगारी भत्ता भी तो Nitish Kumar की तरफ़ से दिया जा रहा है।
विधायक जी कितने बार यहाँ आए हैं?
भरोसा नहीं है।
इसमें बहुत समस्या है पाँच पाँच हज़ार रुपए।
बेरोजगारी भत्ता नौजवानों को नहीं मिल रहा।
झूठा भाषण। खाद का क्या भाव बढ़ा है?
कि बेटियाँ स्कूल जा सकती हैं।
हम्म, कौन फ़ायदा है? कोई फ़ायदा ना।
अब चौदह बरस और पीछे।
नमस्कार दोस्तों। इस वक्त मैं हूँ बख्तियारपुर विधानसभा क्षेत्र के एक गाँव में, जिसका नाम है होरिल बिघा। बख्तियारपुर विधानसभा क्षेत्र वो क्षेत्र है जहाँ से मौजूदा विधायक बीजेपी के हैं रणविजय सिंह यादव। इसके पहले 2010 में अनिरुद्ध यादव यहाँ से आरजेडी के विधायक रहे, वही अभी आरजेडी के उम्मीदवार हैं। उसके पहले देखें तो 2005 में यहाँ से बीजेपी के विधायक रहे विनोद यादव और अनिरुद्ध यादव जो इस बार आरजेडी के उम्मीदवार हैं, दो बार यहाँ से विधायक रहे हैं 2005 में भी और 2010 में भी। अब रणविजय सिंह का मुकाबला अनिरुद्ध यादव से है। यादव बहुल सीट है, लेकिन और भी जातियों का समीकरण है। मैं ये समझने के लिए इस गाँव में आया कि विकास यहाँ पहुँचा है या नहीं, इस गाँव के लोगों के लिए मुद्दे क्या हैं। बेरोजगारी को लेकर Tejashwi Yadav ने कुछ ऐलान किए, दस लाख नौकरियों की बात की। कल बीजेपी की तरफ़ से 19 लाख रोज़गार के अवसर की बात की गई, जिसमें 4 लाख नौकरियाँ और 15 लाख रोज़गार के अवसर सृजित करने का दावा किया गया। उन दावों का मतलब क्या है? गाँव वाले किस तरह से बीजेपी के दावों को देखते हैं, वादों को देखते हैं? सरकार ने जो कुछ किया 15 साल में उसको कैसे आंकते हैं और इनके मन में क्या है, इनके लिए इनके हिसाब से मुद्दे क्या हैं? तो यहाँ हमारे साथ इस गांव के कुछ लोग हैं, कुछ महिलाएं हैं और इधर इस गांव के पुरुष हैं। बातचीत शुरू करेंगे और आप भी गौर से सुनिए, इससे कुछ बात समझ में आएगी। हमारे साथ एक युवा है, इनसे मैंने अभी बात की, पता चला कि ये स्नातक हैं और उसके बाद बेरोजगार हैं। और सवाल और मुद्दा चूंकि बेरोजगारी का है, शुरुआत इनसे करते हैं और उसके बाद बाकी गांव वालों से बात करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। अपने बारे में बताइए, क्या नाम है आपका?
जी, मेरा नाम निप्पू कुमार है, मैं यहीं का निवासी हूँ और मैं ग्रेजुएट हूँ ग्रेजुएट हूँ और बेरोजगार हूँ फ़िलहाल।
तो अभी जैसे कहा गया कि Tejashwi Yadav ने कहा दस लाख नौकरी देंगे, बीजेपी ने कह दिया कि हम 19 लाख लोगों के लिए रोजगार के अवसर तलाशेंगे जिसमें चार लाख नौकरियां भी है। क्या लगता है आपको कि कौन, किस पर भरोसा किया जाए?
देखिए, अगर बात पहले बीजेपी के करें तो बीजेपी ने 2014 का लोकसभा इलेक्शन, उसमें उन्होंने ये कहा था कि मैं हर साल दो करोड़ रोज़गार दूँगा, साढ़े पंद्रह पंद्रह लाख हर के खाते में भिजवाऊँगा जब काला धन वापस आएगा। तो जो उनके शुरुआती वादे थे उस पर वो मतलब सफल नहीं हुए हैं। तो इस बार का जो उनका वादा है उस पर विश्वास नहीं किया जा सकता है, क्योंकि जो पहले वादे उन्होंने किए थे वो पूरा ही नहीं हुआ, तो हम आपके दूसरे वादे पर कैसे विश्वास करें?
लेकिन अभी तो आज modi जी भी आए, रैलियां कर रहे हैं, modi जी ने भी बहुत सारी बातें कही है, Nitish Kumar लगातार कह रहे हैं, कल निर्मला सीतारमन वित्त मंत्री हैं, केंद्रीय वित्त मंत्री, उन्होंने कहा, सब कुछ हिसाब किताब भी दे दिया, तो उसके बाद तो लगता है कि वो पूरा करेंगे।
जी देखिए, हिसाब किताब देना और काम करना दोनों में अंतर हो जाएगा ना। अभी वो कह रहे हैं फिर सरकार बनेगी तो वो करेंगे नहीं करेंगे, इसकी क्या गारंटी है? हम तो यही सोच के 2014 में भी उनको वोट दिया था कि वो आएंगे तो काम करेंगे, बेरोजगार है उनको रोजगार देंगे, क्योंकि सबसे बड़ा मुद्दा बेरोजगारी का यहाँ पे है। आप बिहार में देखिएगा, यूपी में देखिएगा तो सबसे बड़ा मुद्दा है वो बेरोजगारी है।
तो आपको लगता है कि कौन पूरा करेगा? तेजस्वी ने कहा दस लाख नौकरियां देंगे तो वो भी पूरा करेंगे, इसकी क्या गारंटी है?
देखिए, गारंटी उनकी भी नहीं ले सकता, लेकिन पंद्रह सालों से नीतीश जी सरकार चला रहे हैं। अगर उनके शुरुआती पाँच सालों को छोड़ दें तो वो पिछले दस साल में कुछ खास उन्होंने ऐसा नहीं किया है। सिर्फ सड़क और पुल से विकास, बिहार का विकास नहीं होने वाला है। अगर सड़कें अच्छी होगी, पुलें अच्छे होंगे तो क्या इससे एक आदमी का पेट भर जाएगा? नहीं। बेरोजगार है उनको रोजगार दीजिए। अगर बाय the way मेरी माँ है, विधवा है, तो मेरी माँ को चार सौ रुपये पेंशन दे रहे हैं। मैं ग्रेजुएट बेरोजगार हूँ तो मेरे पास रोजगार नहीं है, तो क्या चार सौ रुपये में चल जाएगा? नहीं चलेगा। अगर आप हमको दस हज़ार या बारह हज़ार का भी रोज़गार देते हैं और आपको हम चार सौ रुपये नहीं चाहिए आपका, हमको रोज़गार दीजिए। अगर चार सौ नहीं भी देते हैं तो भी हम है जो कि उतना में गुजारा कर सकते हैं। तो
तो ये एक बेरोजगारी पर ये बात करें, बाकी लोगों को भी इसमें शामिल करते हैं। आप लोगों ने पिछली बार किसको वोट दिया?
जी रणविजय सिंह को।
मतलब बीजेपी को वोट दिया, तो इस बार बीजेपी को वोट देंगे? क्या है, क्या मुद्दे हैं आपके हिसाब से जिस पर वोट पड़ेगा?
मुद्दे तो हम लोग को है वही बेरोजगारी है, शिक्षा है, किसान का है। देखिए अभी तक जल जमाव है, इसको कोई देखने वाला नहीं है।
तो मतलब इस बार बीजेपी के पक्ष में है क्या है? प्रधानमंत्री modi की रैली भी हो रही है, Nitish Kumar भी बहुत सारी बातें कर रहे हैं, कल जैसे बेरोजगारी को लेकर कहा गया, तो बहुत सारी बातें तो बीजेपी की तरफ से कही गई, कुछ तेजस्वी भी कह रहे हैं, तो कौन लग रहा है, मुद्दा क्या है इस चुनाव का, किस आधार पर आप वोट देंगे?
मुद्दा तो खैर यही है सर कि यहाँ नौजवानों को जो बेरोजगार है उन लोग को रोज़गार चाहिए, किसानों को ज, जल जमाव है उससे निजात होना चाहिए, और तो कुछ नहीं है सर। इस क्षेत्र का विकास चाहिए।
आपको तो विकास तो कहा जा रहा है, सड़कें बन गई है, गांव में खरंजा बिछा हुआ है, जल नल कहा जा रहा है कि हर गांव में पानी पहुंच गया।
यहाँ है सर, यहाँ कोई जल नल नहीं है।
जल नल नहीं है गांव में?
नहीं, नहीं सर।
पानी नहीं आया गांव में? अच्छा,
देखा जाए
पानी गांव गांव में जल नल नहीं है, तो कह रहे हैं एट्टी थ्री परसेंट, तिरासी फीसदी
तो सुनिए सर इन लोग का डाटा बनाना जैसे इच्छा होता है वैसे बना करके पेश कर देते हैं।
कागज़ पर है। उनकी कागज़ पर चलती है सरकार। उनकी का, कागज़ पर चलती है सरकार।
नहीं नहीं, ऐसा कहना गलत होगा कि सिर्फ़ कागज़ पर है, क्योंकि
कागज़ पर है तो मेरे ज़मीनी स्तर में आके देखा जाए।
तो आपके गांव में जल नल बिल्कुल नहीं है।
सर ये तो देखा जा सकता है।
नहीं नहीं है। इंक्वायरी किया जाए। ये इनकी
क्या इधर से कोई महिला बोल रही है?
नहीं नहीं है नहीं है नहीं नहीं है कुछ नहीं है।
जल नल नहीं है यहाँ? है?
नहीं।
कुछ नहीं बाबू कुछ नहीं कुछ नहीं दिया बुढ़िया के।
कुछ नहीं मतलब?
कुछ मैंने लड़का
के लिए तो स्कूल नहीं है। लड़कन बच्चा के पढ़ने के लिए तो स्कूल नहीं है।
यहाँ के बच्चे कहाँ पढ़ने जाते हैं?
जाता है पानी में उधर पानी में जाता है।
एक एक करके, एक एक करके। हाँ क्या?
स्कूल है पुल बनल है ये नहीं कैसे जेतै? न नल है न जल है न गली बनल है कुछ।
क्या?
न पुल है न कुछ है ऊपर स्कूल है।
एक मिनट रुकिएगा हाँ।
आ स्कूल है आ देवी महारानी कोई पट्टी मंदिर है तो पुल है या नहीं है तो जाएगा कैसे?
कैसे जाएगा पूजे लगी बाबू?
तो ये पिछली बार से इस बार में क्या बदला पाँच साल में?
बाल बच्चा तो ऐसे।
आप लोग कह रहे हैं कि आपने बीजेपी को वोट
इसलिए उनको हम बीजेपी को बीजेपी को वोट दिए। पाँच साल में मेरे पंचायत में एक भी काम नहीं हुआ। मेरे गांव में एक भी काम नहीं, उनका एक भी काम अगर बता देते तो उनको इस बार हम लोग वोट दे सकते हैं। उनका एक भी काम नहीं है। मेरे यहाँ स्कूल है, बच्चा हम लोग का नहीं जाता है पढ़ने के लिए। नली गली में ना उनके यहाँ जो कहते हैं, जो बैठे हुए हैं कुर्सी पर, कहते हैं हम सारा जगह पानी पहुंचा दिए। मेरे गांव में बगल में अभी नल जल का योजना नहीं हुआ। मेरे यहाँ बच्चा पढ़ने के लिए नहीं जाता है, स्कूल ऐसी बंद लगा कर ताला लगाए रहते हो।
तो ये बताइए, बेरोजगारी भत्ता भी तो Nitish Kumar की तरफ़ से दिया जा रहा है, कहा जा रहा है कि
बेरोजगारी भत्ता सर दिया जा रहा है सिर्फ दो सालों के लिए ही, एक एक हजार एक एक हज़ार रुपये है जो कि उन्होंने चौबीस चौबीस महीने के लिए दिया गया है।
हाँ, दो साल के लिए तो दिया जा रहा है। हाँ आ रहे आ रहे उधर आ रहे
तो मतलब चौबीस महीने के आदमी ही जिंदा रहेगा, एक एक हज़ार लेके चौबीस महीने तो गुजर गए, उसके बाद क्या करेगा?
क्या कर रहे हैं?
बेरोजगारी भत्ता नहीं मिल रहा है यहाँ।
नहीं नहीं, वो आपको नहीं मिलेगा, वो तो उसकी उम्र निर्धारित है जिसको बेरोजगारी भत्ता मिलेगा।
हाँ सर, हम उसी को कह रहे हैं।
हाँ
मैंने बेरोजगारी भत्ता नौजवानों को नहीं मिल रहा है।
नहीं नहीं, कुछ को आपको मिला कि नहीं?
जी, कुछ लोगों को मिला है तो सिर्फ चौबीस महीने ही सर, उसके बाद क्या करें?
हाँ
उसके बाद भी तो बेरोजगार बैठे हुए हैं। उन्होंने कहा था कि अगर चौबीस महीने के अंदर में मिल जाता है तो फिर बंद कर दिया, अगर चौबीस महीने के अंदर में नहीं मिला तो फिर आगे भी तो कंटिन्यू नहीं है वो।
तो आपके हिसाब से इस बार चुनाव का मुद्दा क्या है यहाँ? आप लोग किसको वोट दिए थे पिछली बार?
यहाँ रणविजय सिंह को दिए थे।
बीजेपी को। तो इस बार क्या क्यों नाराज़गी है?
इसलिए नाराज़गी है सर कि यहाँ बेरोजगारी भरा भर गया। किसानों का ये जो है ये कृषि पर जो ये पानी तानी जमाव है, इसका भी दिक्कत हो रहा है।
जमा हुआ रहता है, कोई विकास नहीं हुआ पाँच साल में।
कोई विकास नहीं हुआ हम लोग के बाल बच्चा को बेरोजगारी नहीं, रोजगार नहीं मिल रहा है।
कोई भी एक आध को मेरे गांव में बता दें कि विकास किए हैं, एक दिन भी। वो जो देखिए, वो कल जो अभी रोड के बगल में है, वो पूर्व विधायक का दिया हुआ, जो कोई अभी लाखों लाख आदमी रोड ब्लॉक होता है तो लाखों लाख वो पानी पीते हैं। ये क्या विकास उनका है? कोई विकास मेरे गांव में नहीं है। इसलिए हम और और मेरे गांव में तो एक बार आए नहीं किए, अभी तक नहीं आए।
अभी तक कुछ भी नहीं आया।
आप बोल रहे हैं? हाँ, क्या बोल रहे हैं आप?
पूछ रहे हैं कि विधायक जी कितने बार यहाँ आए हैं जीतने के बाद या अभी तक में?
हम्म।
अभी चुनाव आ गया है, अभी कितने बार ये गांव में आए हैं ये हमें बता दें वो केवल।
हम्म, तो पिछली बार आप लोगों ने वोट बीजेपी को दिया?
वोट बीजेपी को ही पड़ा है।
अच्छा, तो ये बड़ा दिलचस्प है। एक तो समीकरण समझने के लिए कि जो बख्तियारपुर विधानसभा क्षेत्र है यादव बहुल है, अस्सी हजार लगभग यादव मतदाता हैं और अलग-अलग जातियों के उसके बाद उनके वोटर्स हैं। लेकिन चूंकि यादव बहुल हैं इसलिए ज़्यादातर चुनाव में दोनों जो मुख्य पार्टियां होती हैं उनके उम्मीदवार यादव होते हैं, होते हैं ना यहाँ। तो अब ये लोग कह रहे हैं कि पिछली बार इन्होंने बीजेपी को वोट दिया, लेकिन इस बार नाराजगी है कि पाँच साल में यहाँ विकास का काम नहीं हुआ और बीजेपी ने जो वादे किए हैं इनका कहना है उस पर एतबार क्यों करें। तो बीजेपी के वादे पर भरोसा नहीं है, ये नाराजगी है कुछ लोगों की।
हाँ, भरोसा नहीं है।
क्यों?
क्यों बेरोजगारी है, बीजेपी के यहाँ पानी नहीं निकला है, खेत अभी तक ला में पानी है।
पंद्रह साल में काम नहीं किए।
पाँच साल में कोई इधर काम नहीं हुआ।
आप क्या कह रहे हैं?
हम तो किसान से गुजर रहे हैं, ग्रेजुएशन किए हुए थे।
हाँ।
और पहला है कि जो भी ऑनलाइन से जो रजिस्ट्रेशन वगैरह जो निकाला है मलगुजारी वगैरह, इसमें बहुत समस्या है।
हाँ।
पाँच पाँच हज़ार रुपया आपका खेत चल गया, इधर उधर जाते हैं तो नहीं फेंक देता है रजिस्ट्री।
हाँ।
कर्मचारी लोग इनका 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 राज में मेरा बाप दादा का भी खेत।
तो ये महिलाओं के लिए तो बहुत तरह की स्कीम है सरकार की, लड़कियों के लिए Nitish Kumar ने किया, लड़कियों को साइकिल दिया कि वो स्कूल जा सके, हैं?
किसान को क्या मिला? किसान मर, हाँ क्या बताया जाए,
किसान के लिए प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि आज भी modi जी ने कहा है कि बिहार में छः छः हजार रुपया अकाउंट में भेजा गया।
मिल रहा है मूल मिल रहा है।
उचित मूल्य नहीं ना मिल रहा है।
खाद का क्या भाव बढ़ा?
हाँ जी।
ती, छः तीन सौ रुपया का जो तेल था अभी छः सौ रुपया कीटनाशक मिला। एक लीटर दाम था चार बरस पहले तीन सौ रुपया में मिलता था, आज का रेट है छः सौ रुपया। उस अनुसार मूल्य बढ़ती वृद्धि होना चाहिए, उचित मिलना चाहिए, उचित मूल्य नहीं मिल रहा है। तो कैसे हम जीविका जी सकते हैं?
तो अभी तो
बाल बच्चा को उच्च शिक्षा में हम कैसे माने पढ़ा लिखा सकते हैं?
तो अभी तो किसान के लिए किसान के लिए modi जी ने किसान किसान कानून बना, छह हजार मिला कि नहीं?
हम उसी पर उसी पर है। छः हज़ार रुपया से कोई पेट भर जाएगा? छः हज़ार मान ले साल में छः हज़ार रुपया, हम मान ले कि पाँच बीघा खेती करते हैं, वहाँ पर हमको मिल जाए पचास हज़ार रुपया ज़्यादा, तो छः हज़ार ज़्यादा हुआ या पचास हज़ार ज़्यादा हुआ, ये पहले बताइए आप।
तो आप लोग को कह रहे हैं एमएसपी नहीं मिल रहा है, एमएसपी भी नहीं मिल रहा है, और अभी तो किसान के लिए कानून बन गया।
नहीं मिल रहा है। कांग्रेस इससे अच्छा कांग्रेस की सरकार थी, पच्चीस सौ रुपये मसूर बेचते थे तो बाल बच्चा को बढ़िया से पढ़ाते थे। अब चौदह बरस और पीछे भाग गया। चौदह बरस पहले अच्छा मूल्य था, अब चौदह बरस के और आगे महंगाई हो रहा है तो मेरा मूल्य घट रहा है
बारह सौ रुपये ले आया घट रहा है।
तो आज लेकिन modi जी, एक मिनट एक मिनट, आज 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 modi जी का भाषण था, सुना आपने?
और खाद का खाद का खाद का मूल्य बढ़ रहा है।
भाषण सुना modi जी आज सुना कि नहीं भाषण?
तो उनका भाषण में ना है, और जो जो जा रहे हैं मान लीजिए सुन रहे हैं झूठा भाषण, प्योर झूठ भाषण, अब झूठ से
आप कोई भाषण सुना कि नहीं modi जी का आज यहाँ?
हाँ जी दो करोड़ नौकरी देंगे वो अभी तक वादा किए उसका पूरा किए हाँ जी।
झूठ का झूठ का जमाना चल गया। रेलवे में दो करोड़, हर साल सेंट्रल में दो करोड़ देंगे। पहले झंडा क्या लेके आए थे?
जो कि रेलवे को बेच रहे हैं।
बेच दिए। अब क्या कह
बेच दिए
झंडा क्या लेके आए थे?
रहे हैं?
रेलवे को।
कांग्रेस में कुछ मिला है, रोजी रोटी मिला है।
सबको ठेका में दे रहे हैं।
कांग्रेस की सरकार में कुछ मिला है ना।
अब वो रेलवे को दे दिए ठेकेदार को हाथ में तो अब हम लोग यंग लड़का कहाँ जाएगा?
हम लोग तो बुलावा में अब भाजपा के नहीं, भाजपा का वोट दिए अब नहीं देंगे,
रोड पर जाएँगे।
ये थोड़ी नाराजगी थोड़ी नहीं काफी है यहाँ।
भाजपा को वोट नहीं देंगे अब।
काफ़ी नाराज़गी है पूरे सर।
काहे कांग्रेस को अब किसान के लिए तो कुछ भी नहीं है,
पूरे भारत में बदलेगा ये कुछ अभी तो
पूरे बिहार में
किसान
बिहार है।
लहर है तेजस्वी सरकार,
के लिए तो मौत है। किसान के लिए जो कर रहा है ना उसको भर पेट जीवन रोजी नहीं रोटी चलेगा।
तो ये ये एक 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 मिनट एक मिनट, लहर तो
इसलिए पूरे बिहार में लहर है।
खाद का बढ़ ही रहा है, तेल का बढ़ ही रहा है,
अभी मत तय करिए, वो तो दस तारीख को दस तारीख को जब नतीजे आएंगे तब पता चलेगा कि क्या लहर है नहीं है, वो हम लोग यहाँ फैसला नहीं कर सकते।
किसान के लिए कुछ भी नहीं दिए हैं, किसान के लिए कुछ भी नहीं मिला है।
चलिए ठीक है, आपकी बात सुन लिए। जरा महिलाओं से पूछना चाहते हैं कि भाई बेटियों के लिए तो सरकार ने किया कि बेटियां स्कूल जा सकती हैं, साइकिल का इंतजाम किया, ये सब किया कि नहीं किया?
कुछ नहीं, कुछ नहीं मिला है, कुछ नहीं।
पढ़े के तो ठिकाने ना है, कहाँ जीती पढ़े? पनिया में जीती पढ़े, पनिया में जीती पढ़े, पढ़े के तो ठिकाने ना है। साइकिलवा से कहाँ जाला, दनिया में जाला है हैं? हम्म, कौ, कौन फायदा है? कोई फायदा ना कि लड़कन के पढ़े के फायदा है। गांव में रहते लेगो अथी लड़कन पढ़े छोटा छोटा जे स्कूल रहते हल है कोई।
तो ये बताओ कि ये सब लोग नाराज, मतलब और क्या-क्या मुद्दा है, तुम थोड़ा सबकी तरफ से बताओ।
देखिए, हम सबकी तरफ से ये बोलें कि ये जो गांव है ना, पिछले अगर पंद्रह सालों देखें Nitish Kumar का, तो मूलभूत सुविधाओं से वंचित रहा है सर। अगर नली को और बिजली को छोड़ दें तो नली नली और गली है जो कि बनाया गया है, लेकिन रख रखाव उनका उसका भी सही नहीं है, वो भी बराबर टूट जाती है या जाम हो जाती है। इस तरह की समस्याएं। बिजली है, आप देख रहे हैं किस तरह से जर्जर तारें हैं बिजली की, इनको मतलब दस सालों में एक भी बार रिपेयर नहीं किया गया है इसको है जो कि नए तार लगाए हैं लेकिन कनेक्शन उसमें नहीं हुआ है। आप स्कूल देखिएगा, गांव के पूरब साइड में है, तो वहाँ पे साठ से अस्सी बच्चा है और एक टीचर है, तो आप वो टीचर अगर खिचड़ी का काम देखेंगे या पढ़ाई का काम देखेंगे? अगर कोई टीचर पे साठ से अस्सी अस्सी छोटे छोटे बच्चे हों बड़े मिला के, तो उनको संभालने के लिए दे दिया जाए तो क्या वो संभाल?
तो आपके हिसाब से इस चुनाव का मुख्य मुद्दा क्या है?
हमारा मुख्य मुद्दा है, हमारे गांव का अगर सोचे तो, तो मेरे गांव को पुल मिलना चाहिए, अच्छी शिक्षा व्यवस्था होनी चाहिए और बिजली के लिए है जो कि बढ़िया व्यवस्था करे, जर्जर तारे किसी को भी करंट लग सकता है। उसके बाद है जो कि नल जल का उपाय होना चाहिए।
नल चाहिए पानी वाला।
तो नल तो मुख्यमंत्री रोज कर रहे हैं कि नल पहुंच गया।
कन्ने है पहुँच गया के जा है हैं?
देखो ना बनल है बाबू।
हम
है नल जल।
कागज़ पर चलती है सरकार।
सगरो देखथिन घूल के कि केतना है नल जल।
हमनी आधा आदमी ऐसे ही है तो हमनी के।
सब गाँव में बनल खाली होरिल बीघा में न बनल है।
हाँ।
देखिए बाबा अभी जाने वाले हैं, इनको अभी तक वृद्धा पेंशन नहीं मिला।
हाँ, एक मिनट, एक मिनट। तो ये जो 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 रोजगार चूंकि एक बड़ा मुद्दा होता दिख रहा है, और रोजगार को लेकर अगर बीजेपी ने कल कहा कि हम फला फला खेती सेक्टर में भी हम रोजगार के अवसर सृजित करेंगे, हम चार लाख नौकरियां देंगे, शिक्षकों की नियुक्ति होगी, तो ये तो एक बात कही, तो इस पर आपको लगता है कि इसमें नहीं होगा?
देखिए, ये मेरा ओपिनियन है कि लोग और कोई लोग विश्वास कर भी सकते हैं, लेकिन इस बार मेरा विचार है कि Mahagathbandhan की तरफ जाएं, क्योंकि पंद्रह सालों के बाद एक मौका उन्होंने भी देना चाहिए। उन्होंने कहा है तेजस्वी जी ने कि मैं पहले कलम हस्ताक्षर करूंगा तो है जो कि दस लाख नौकरियों का करूंगा, तो एक बार विश्वास किया जा सकता है, क्योंकि अगर पुराने वादे देखिए बीजेपी के तो विश्वास उसको लेकर नहीं हो रहा है। अगर पुराने वादे किए होते तो ज़रूर मैं फिर से उन्हीं के साथ जाता, लेकिन इस बार मैं उनके अगेंस्ट जाऊंगा।
कौन सा पुराना वादा?
पुराना वादा वही दो करोड़ रोजगार हर साल, साढ़े पंद्रह लाख रुपए, ये सब है जो कि जो मतलब एक तरह से झूठे वादे करके जो सत्ता में सरकार आई और उसके बाद से जो उन्होंने अपना चलाया है, अरे राम जाने हम उस पर क्या कहें।
चलिए, तो ये तरह तरह की अलग अलग तरह की नाराजगी, आप भी कुछ कहना चाहते हैं? हाँ,
दनियामा ब्लॉक में जो भी काम होता है ऑनलाइन के थ्रू, वो सभी लोग से कृषि में पैसा लिया हुआ लेते हैं। कर्मचारी के बिना पैसा काम नहीं करते हैं, या बीडीओ साहब या सीओ साहब हैं या कर्मचारी हैं, या सबके भगा देते हैं।
बिना पैसा के काम
तो मतलब घुसखोरी होती है
पूरी जोड़। पाँच हज़ार रुपये मतलब ऑनलाइन करे में एक एक जो अथी खेत का जो अथी होता है ना, मुटेशन मुटेशन या कोई भी मतलब ऑनलाइन कराने के लिए, चढ़ाने के लिए, तो वह सीधे बिक देते हैं कागज़ को, और दनियामा प्रखंड से अगर दलाल के रखे हुए हैं और सब काम मतलब पूरे पाँच हज़ार रुपया दो, दस हज़ार रुपया दो, ये लोग कहते हैं।
म्यूटेशन कराने जाते हैं तो साढ़े
अच्छा ये बताइए, औरतों के लिए, एक मिनट पीछे हटो, महिलाओं के लिए क्या मुद्दा है चुनाव में वोट देने का? किस चीज को देखकर आप महिलाएं वोट देगी या महिला वोट देगी? आप ही बताइए, आप ही बोल रही हैं महिलाओं की तरफ से।
जे जींस देथिन जे महिला देती और जींस जे देथिन जींस जे महिला देथिन।
हैं? हैं?
वो है खेत के बारे में आओ कि हम लोग के म्यूटेशन खेत वाला कैसे होगा जे हाँ?
मुद्दा है सर कि बेरोजगारी,
हैं?
सबसे बड़ा मुद्दा है बेरोजगारी।
मुद्दा है बेरोजगारी। घर में बाल बच्चा सर जमान है, उसका कोई रोजगार नहीं मिलता है तो बेरोजगारी।
सबसे बड़ा मुद्दा बेरोजगारी है। बेरोजगारी सबसे बड़ा मुद्दा है।
पढ़ लिख करके घर में बैठे हुए हैं, कोई रोजगार नहीं है ना मेरे यहाँ कोई सुविधा है। उनकी जो सुशासन बाबू के उनकी कागज़ पर चलती है, ज़मीनी स्तर पर उनकी नहीं चलती है, क्योंकि मेरे गांव को वंचित रखा गया है। मेरे गांव में नहीं ना स्कूल में ना नल जल है, ना स्कूल में पुल है, कोई व्यवस्था ही नहीं है। देखिए मेरे गांव में टाल में पानी लगा हुआ है, कोई व्यवस्था इनको पंद्रह साल में हम लोग नहीं देखे हैं, इसलिए हम लोग बदलाव चाहते हैं।
पूरा खेत में अभी टाल में पानी है। आज तक ला निकासी नहीं है।
परिवर्तन चाहते हैं सरकार परिवर्तन होना चाहिए।
परिवर्तन चाहिए।
पाँच साल उनको भी।
चलिए ठीक है, तो अलग अलग तरह की नाराजगी है लोगों की, आपने सुनी। है कौन सा गांव है फिर से बताइए, भूल गया मैं गांव। होरिल बिघा गांव है, हालांकि हाईवे के पास है, सड़क के किनारे है। और ये गांव के लोगों का कहना है कि इन्होंने पिछली बार बीजेपी को वोट दिया, इस बार भी बीजेपी के उम्मीदवार चुनाव मैदान में है, सिटिंग सीट बीजेपी की है, लेकिन उनके मुकाबले आरजेडी के उम्मीदवार हैं जो पहले दो बार यहाँ से विधायक रह चुके हैं। तो अब ये गांव वालों की बातें, आवाज़ें आपने सुनी, लेकिन गांव में ये लड़का, इसके लिए बेरोजगारी बहुत बड़ा मुद्दा है। ये भी कह रहे हैं बेरोजगारी बहुत बड़ा, बड़ा मुद्दा है, स्नातक है और उसके बाद भी रोजगार इसे नहीं है। लेकिन आपने शायद कहा कि आपको बेरोजगारी भत्ता मिला है, उसके बाद खाली है, तो बेरोजगारी भत्ता हालांकि मिला इनको, लेकिन उसके बाद खाली है।
जी मिला है सर, मिला है, उसके बाद खाली।
तो चलिए आप लोगों से फिर मुलाकात होगी किसी और इलाके में, कहीं और की बात। फिलहाल इस बातचीत को इस वीडियो में यहीं ख़त्म करते हैं। नमस्कार।